Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, जो कैंडिडेट AYUSH कोर्स जैसे BMS, BHMS, BUMS, BSMS के 15% ऑल इंडिया कोटा में एडमिशन लेना चाहते हैं तो थर्ड राउंड यानी mop up round के लिए न्यू रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग का प्रोसेस AACCC द्वारा स्टार्ट हो चुका है। इसमें एक खास बात यह है कि जिन कैंडिडेट को फर्स्ट और सेकंड राउंड में सीट अलॉट हो चुकी है वो इस mop up राउंड में अपग्रेड कर सकते हैं, यानी वो फिर से चॉइस फिल करके अपने डिजायर्ड कॉलेज की चॉइस फिल कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स थे उनको भी रिड्यूस कर दिया गया है। तो इस वीडियो में हम सबसे पहले इसके शेड्यूल के बारे में चर्चा करेंगे, उसके बाद देखेंगे कि इस राउंड के लिए कौन-कौन से कैंडिडेट एलिजिबल हैं और कौन-कौन से कैंडिडेट एलिजिबल नहीं हैं और इसके क्या-क्या रूल्स हैं। इसके अलावा जो क्वालिफाइंग मार्क्स रिड्यूस किए हैं वो कितने मार्क्स तक अभी एडमिशन ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसका शेड्यूल देखें तो ये इसकी जो लास्ट डेट है न्यू रजिस्ट्रेशन की वो ट्वेंटी थर्ड जनवरी ट्वेंटी वन तक है। आप शाम पाँच बजे तक पेमेंट कर सकते हैं। इसके बाद में चॉइस फिल भी कर सकते हैं साथ साथ। इसमें जो चॉइस फिलिंग और लॉकिंग की जो डेट है वो ट्वेंटी फोर जनवरी ट्वेंटी वन है। इसके बाद रिजल्ट ट्वेंटी सेवन जनवरी ट्वेंटी वन को आ जाएगा और रिपोर्टिंग टाइम होगा ट्वेंटी एट से लेके एट फरवरी ट्वेंटी वन तक। इसके बाद जो सीटें वैकेंट रहेंगी इस थर्ड राउंड में वो सीटें ट्रांसफ़र कर दी जाएंगी। ऑल इंडिया कोटा और ऑल इंडिया जो एडेड कोटा है उसकी स्टेट को ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। उसके अलावा जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं और डीम्ड यूनिवर्सिटी हैं और जो नेशनल इंस्टीट्यूट हैं उनको कंसर्न्ड इंस्टीट्यूट को ट्रांसफ़र कर दी जाएंगी ग्यारह फरवरी दो हज़ार इक्कीस को। अब इसमें जो रीसेट का ऑप्शन है वो तीन घंटे पहले क्लोजिंग टाइम से अवेलेबल रहेगा। रीसेट का मतलब है कि जिन कैंडिडेट ने गवर्नमेंट के लिए अप्लाई किया है या फिर डीम्ड के लिए अप्लाई करना है किया है और वो अभी जैसे गवर्नमेंट के लिए किया है तो वो डीम्ड के लिए करना चाहते हैं या डीम्ड के लिए किया है तो वो गवर्नमेंट के लिए वाइस वर्सा करना चाहते हैं, तो उसके लिए ये रीसेट रजिस्ट्रेशन की फैसिलिटी अवेलेबल रहती है। तो ऐसे कैंडिडेट रीसेट रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो ये तो था इसका शेड्यूल। अब इस थर्ड राउंड के लिए कौन-कौन से कैंडिडेट एलिजिबल हैं, तो इसमें वो सारे कैंडिडेट एलिजिबल हैं जो फर्स्ट टाइम में अभी रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं, थर्ड राउंड यानी mop up राउंड के लिए फ्रेश रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं। इसके अलावा जो कैंडिडेट फर्स्ट और सेकंड राउंड में रजिस्टर्ड हैं और उनको सीट अलॉट नहीं हुई है, वो सारे कैंडिडेट इस राउंड के लिए एलिजिबल हैं। तीसरे नंबर में वो सभी कैंडिडेट एलिजिबल हैं जिन्होंने फर्स्ट और सेकंड राउंड में सीट ले रखी है, तो इस राउंड में वो सीट को अपग्रेड कर सकते हैं, लेकिन उनको फ्रेश चॉइस फिल करनी होगी। अब इसके लिए कौन-कौन से कैंडिडेट एलिजिबल नहीं हैं, तो इसके लिए वो कैंडिडेट एलिजिबल नहीं है जिनको फर्स्ट और सेकंड राउंड में सीट अलॉट हो गई थी और उन्होंने ज्वाइन नहीं किया है। इसके बाद में वो कैंडिडेट भी एलिजिबल नहीं है जो फर्स्ट राउंड में जिन्होंने सीट को ज्वाइन कर लिया था और इसके बाद में फ्री एग्जिट का ऑप्शन दिया था, तो वो कैंडिडेट भी एलिजिबल नहीं है। इसके बाद में जो कैंडिडेट फर्स्ट और सेकंड राउंड में आ, सीट को ज्वाइन नहीं किया है, अपग्रेड का ऑप्शन नहीं दिया है, वो कैंडिडेट भी इसमें एलिजिबल नहीं है। तो इस प्रकार से ये कैंडिडेट इसमें एलिजिबल नहीं है। मैं आपको एक बात यहाँ बता देता हूँ कि इसमें अगर आपको इस राउंड में थर्ड और mop up राउंड में सीट अलॉट हो जाती है तो उस सीट को आप ज्वाइन नहीं करते हैं तो आपकी जो सिक्योरिटी मनी है टेन थाउजेंड रुपीज़ वो फॉरफिट हो जाएगी। यानी कि आपको इस सिक्योरिटी मनी के अलावा और कोई नुकसान नहीं होगा अगर आप ज्वाइन नहीं करते हैं। लेकिन इसमें आपको एक बात और ध्यान रखनी होगी, अगर आप इस राउंड में सीट को ज्वाइन कर लेते हैं उसके बाद आप रिजाइन नहीं कर सकते। अगर उसके बाद आप रिजाइन करते हैं तो आगे किसी भी राउंड के लिए आप एलिजिबल नहीं होंगे और स्टेट counselling के लिए भी आप पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे, यानी कि आपकी counselling वहीं क्लोज हो जाएगी। उसके बाद आप स्टे में भी पार्टिसिपेट नहीं कर सकते और स्टेट की counselling में भी पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। तो आपने इस राउंड की जो चॉइस फिल करनी है वो बिल्कुल ही केयरफुली करनी है। अब हम बात करें इसकी जो क्वालिफाइंग मार्क्स रिड्यूस हुआ है उसकी बात करते हैं। तो क्वालिफाइंग मार्क्स जो पहले था नीट का वो यूआर कैटेगरी के लिए 147, एससी एसटी ओबीसी के लिए जो था वो वन वन थ्री था, यूआर पीडब्ल्यूडी के लिए 129 था और एससी एसटी ओबीसी पीडब्ल्यूडी के लिए 113 था। अभी जो इसको रिड्यूस किया है वो यूआर कैटेगरी के लिए 113 मार्क्स हो चुका है, यानी कि जिस कैंडिडेट के 113 मार्क्स है वो इसमें AYUSH में नीट क्वालिफाइंग माना जाएगा AYUSH के लिए। S C S T O B C के लिए 86 मार्क्स वाले कैंडिडेट एलिजिबल हैं counselling में पार्टिसिपेट करने के लिए इस AYUSH counselling में। ये स्टेट की AYUSH counselling में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, यानी कि ये जो क्वालिफाइंग मार्क्स रिड्यूस हुआ है वो AYUSH की counselling के लिए हुआ है, चाहे वो स्टेट की counselling हो या फिर 15% all India quota double A triple C की counselling हो। तो ये जानकारी थी डबल ए ट्रिपल सी की counselling लास्ट राउंड के बारे में। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।